पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप और ये भीतर की बात है जहां पर चर्चा राजनीतिक गलियारे में पर्दे के पीछे रची जा रही कहानी को लेकर होती है। लोकसभा 2024 के चुनाव की तैयारियां लगभग सभी दल शुरू कर रहा है। इंडिया गठबंधन में सीटों के बंटवारे पर पेंच अभी भी अटका हुआ है। कैसे सुलझेगा ये पार्टी डिसाइड करेगी, लेकिन एनडीए के तरफ से जो उम्मीदवार हैं, जो लोग हैं, अलग-अलग घटक दल जो हैं उनके, वो तैयारियों में उतर चुके हैं। बात अगर उपेंद्र कुशवाहा की की जाए तो उपेंद्र कुशवाहा ने तमाम जो लोकसभा क्षेत्र हैं जिनमें उनको लगता है कि उनकी पार्टी बड़ी मजबूती के साथ जीत हासिल करेगी। हालांकि क्या एनडीए में भी सीटों के बंटवारे पर चर्चाएं खत्म हो गई हैं, क्या एनडीए गठबंधन में सीट का बंटवारा हो चुका है, ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, क्योंकि सार्वजनिक रूप से कौन कहां से लड़ने वाला है ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। लेकिन जो घटक दल के लोग हैं अपने अपने उम्मीदवारों की तैयारियों में उतार चुके हैं। उन्हीं में से सबसे पहले अगर चर्चा करेंगे उपेंद्र कुशवाहा की, तो उपेंद्र कुशवाहा लगभग जो उनकी सीटें हैं जिन पर वो मन बना रहे हैं अपने उम्मीदवारों को खड़ा करने के लिए, वहां पर वो कैंप करते हुए नजर आ रहे हैं। इस बीच चार लोकसभा क्षेत्रों में उपेंद्र कुशवाहा उतरने जा रहे हैं। आज भीतर की बात में इसी पर चर्चा होगी। बाबा जुड़ रहे हैं। चार लोकसभा सीटों में बाबा उपेंद्र कुशवाहा जा रहे हैं प्रचार प्रसार करने के लिए। वैसी सीटें जहां पर उपेंद्र कुशवाहा को लगता है कि हमारा कैंडिडेट उतरेगा तो शायद जीत जाएगा, लेकिन क्या एनडीए इसके लिए तैयार होगा?
देखिए रत्नेश, लगातार हम चर्चा भी कर रहे हैं कि सीट शेयरिंग के समझौते को लेकर के देर हो रही है, लेकिन सबसे पहले जिस तरह की बात सामने आ रही है उसमें लग रहा है कि एनडीए के तहत सबसे पहला जो बाजी है वो कहीं ना कहीं उपेंद्र कुशवाहा ने मार लिया है।
जी।
उपेंद्र कुशवाहा इसी उद्देश्य से गए भी थे कि जो जिस स्थिति में वो वापस आए थे, यानी एनडीए से बाहर हुए थे 2014 के चुनाव में जीत करके, और दो 2019 में जो उन्होंने पाला बदला था, 2019 का चुनाव महागठबंधन के साथ लड़े थे, उसी बीच ये समझ में आने लगी थी कि इनका कुछ मकसद आगे भी है। जीरो पर बोल्ड हो गए थे 2019 में। उसके बाद जो भी प्रक्रिया हुई, आपने देखा कि जदयू में गए, जदयू में आने के बाद वहाँ भी बात नहीं बनी तो फिर बाहर आए। उपेंद्र कुशवाहा मजे हुए राजनीतिज्ञ हैं और चारों सदन में जाने वाले कुछ गिने चुने लोग हैं जिसमें उपेंद्र कुशवाहा का भी नाम आता है, वो चारों सदन में जा चुके हैं। तो ऐसी स्थिति में राजनीतिक अनुभव भी उनका ज़्यादा है और जिस तरह से वो तैयारियां शुरू कर रहे हैं, मैंने पिछले कई दिनों से उपेंद्र कुशवाहा के कई करीबियों से बातचीत की, उपेंद्र कुशवाहा से भी बातचीत की, काराकट में बैठ करके वहाँ से पूरी तरह से संचालित किया जा रहा है कि Bihar में कैसे कौन सी सीट पर किस तरह से तैयारी की जाएगी। ये संभावना पहले से व्यक्त की जा रही थी और हम लोगों ने आठ सीटों का जिक्र किया था कि आठ सीट पर उपेंद्र कुशवाहा अपनी दावेदारी रखे हुए हैं, जिसमें से चार से पाँच सीटों पर उनको उम्मीदवारी मिल सकती है।
ये तब निर्भर करता है जब उपेंद्र कुशवाहा अपनी ताकत को पूरी तरह से दिखाएं, और वो ताकत दिखाने में वो एक दिन भी ज़मीन पर हैं, कहीं इधर उधर नहीं जा रहे हैं। आप लगातार देख रहे होंगे कि उपेंद्र कुशवाहा कहाँ हैं, तो क्षेत्र में हैं, पूरे Bihar भर में भ्रमण कर रहे हैं, पूरी कमेटियां उनकी लगभग बन चुकी हैं। और ऐसी स्थिति में उपेंद्र कुशवाहा यदि चार सीटों पर तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए उन्होंने वहाँ रैली का, बैठक का, वहाँ के लोगों से बातचीत करने का, मीटिंग्स का अगर प्लान बनाया है, तो इसके मायने हैं कि उन्हें संकेत मिल चुका है। और ऐसा संकेत सबको नहीं, उपेंद्र कुशवाहा को सबसे पहले मिला है। एक बात यह भी कही जा रही थी, जो लगातार हम कह रहे थे कि नीतीश कुमार इधर रहेंगे कि उधर जाएंगे, उससे इस बार असर उपेंद्र कुशवाहा पर नहीं पड़ना है।
नहीं पड़ेगा, मुझे लगता है कि बाबा किसी पर नहीं पड़ेगा। चिराग पासवान, जीतन राम मांझी, चूंकि सब अब लड़ाई लड़ने के मोड में हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, सबको ये लग रहा है कि जहाँ फ़ायदा हो वहीं रहना चाहिए। और जो वर्तमान परिस्थिति है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी Bihar को मेन अपना केंद्र बिंदु बना चुकी है, या ये कह सकते हैं कि सारा ऑफिस Bihar में ही चल रहा है भारतीय जनता पार्टी का, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। हम बात कर रहे थे उपेंद्र कुशवाहा की, काराकाट उपेंद्र कुशवाहा की सीट रही है। 2014 में वहाँ से चुनाव जीते थे, 2019 में भी चुनाव लड़े, लेकिन संयोग से नहीं जीत पाए। इसके अलावे जहानाबाद की बात कर लीजिए तो जहानाबाद में भी 2014 में जीत करके आए थे। इस बार भी उनकी तैयारी बहुत मजबूत है, इस बार भी उनके पास कैंडिडेट है जो हिडन है। कई लोगों से हमारी बातचीत हुई, हालांकि पर्दा तो कोई नहीं खोलना चाहता है, लेकिन उसी में से एक कहिए तो मेरे बहुत करीबी हैं जो मेरा बहुत सम्मान करते हैं, उनसे भी मेरी बातचीत हुई। उन्होंने, हालांकि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, अभी किसी दल से जुड़े हुए हैं, लेकिन उनके नाम की चर्चा खूब हो रही है। अब यहाँ नाम लेना मैं उचित नहीं समझता हूँ, लेकिन उनकी चर्चा खूब हो रही है और ये पूरी पूरी उम्मीद जताई जा रही है कि उपेंद्र कुशवाहा तीन लोगों में से एक उनका भी नाम अपने गुड बुक में रखे हुए हैं, जिसके लिए वो तैयारी कर रहे हैं। और हर तरह से, चाहे वो वोट की दृष्टि से देख लें, जहानाबाद की एक परंपरा रही है कि वहाँ जो वोटरों की स्थिति है उसमें सवर्ण और यादव, यानी कि आप कह सकते हैं कि सवर्णों में अगर मिला लेते हैं सभी जा, जातियों को, तो उससे भी ज़्यादा आप महत्वपूर्ण बात यह हो जाता है कि वहाँ भूमिहारों का बेहतर मतलब दबदबा है। और अगर सवर्णों को और अन्य लोगों को का समर्थन मिल जाता है तो एम ओ आई समीकरण वहाँ फैक्टर काम नहीं करता है। पिछले चुनाव में भी आपने देखा सुरेंद्र यादव हारे, तो निश्चित रूप से वहाँ उपेंद्र कुशवाहा की तैयारी होनी भी चाहिए। 2014 में भी इस सीट पर उपेंद्र कुशवाहा ने जीत दर्ज की थी। एक सीट और है झंझारपुर, झंझारपुर की सीट भी जदयू के खाते में है और इस सीट पर भी उनकी दावेदारी बन रही है। उन्होंने इस पर भी अपनी दावेदारी रखी थी और कहीं से भी ऐसा नहीं लगता है कि उपेंद्र कुशवाहा अपनी जो संगठनिक क्षमता है उसमें कोई कमी छोड़ना चाहते हैं। झंझारपुर चूँकि मिथिलांचल का क्षेत्र है और मिथिलांचल में वो अपनी उपस्थिति दर्ज करने के लिए खासकर झंझारपुर में अपना प्रतिनिधित्व और उम्मीदवारी दोनों रखना चाहते हैं। बात अगर करें सीतामढ़ी की, तो सीतामढ़ी भी उनकी जीती हुई सीट है। 2014 में सीतामढ़ी से राम कुमार शर्मा उनके आरएलएसपी से ही जीत करके आए थे। उसके बाद लगातार उस सीट पर उनकी नज़र रही है। आज भी सीतामढ़ी में हम ये नहीं बताएंगे कि कौन सा उम्मीदवार उनका है, लेकिन बहुत सारे उम्मीदवार हैं जो स्टैंड बाई में हैं और उसमें से भी कुछ लोग करीबी हैं, बहुत करीबी हैं उपेंद्र कुशवाहा के, जिनके लिए वो पूरी लड़ाई एनडीए गठबंधन में लड़ सकते हैं उस सीट को अपने कब्जे में रखने के लिए।
सीतामढ़ी सीट बाबा जदयू के लिए बड़ा मतलब दोहा पाती वाला सीट बन गया है, तो दो तीन लोगों की दावेदारी है, उनमें से किसी एक को खींचेंगे क्या उपेंद्र कुशवाहा अपने पार्टी में?
अब ये तो वक्त आएगा तो पता चलेगा, चूँकि सीतामढ़ी की परंपरा रही है कि सीतामढ़ी में सब जगह के उम्मीदवारों की घोषणा हो जाती है और सीतामढ़ी के उम्मीदवार की घोषणा सबसे लास्ट में होती है। पिछली बार भी आपने देखा सुनील कुमार पिंटू किस तरह से एकदम सीधे लैंड किए सीतामढ़ी में। तो ये सारी बातें हैं। सीतामढ़ी को लेकर के भी उपेंद्र कुशवाहा के दिल के बहुत करीब है, कई नाम हैं उपेंद्र कुशवाहा के बहुत करीबियों में से कुछ लोग हैं, समझे, माधवानंद भी उसमें शामिल हैं और भी बहुत सारे लोग हैं। कई लोग नीतीश कुमार और जो रा, राष्ट्रीय जनता दल है उससे भी नाराज़ हैं, उस नाराज़गी का भी मिल सकता है फ़ायदा, क्योंकि कई दलों के लोग सीतामढ़ी पर अपना नज़र बनाए हुए हैं। हाल फिलहाल में आपने देखा कि चर्चा और कई लोगों की हुई है, एक बैठक लगातार हो रही है जब से नाम देवेश चंद्र ठाकुर का आया है। देवेश चंद्र ठाकुर का नाम पहले से अनाउंस हो गया है। तो जदयू अगर उधर जाती है तब की स्थिति, और उपेंद्र कुशवाहा को ये बात पता है कि जदयू उधर जाती है तो कुछ सीटों पे दाएं बाएं हो सकता है, इसलिए उपेंद्र कुशवाहा अपनी जो तैयारी कर रहे हैं उस तैयारी में एक सीट जो सीतामढ़ी की है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सीट है। संभावित है कि इस सीट पर भी उपेंद्र कुशवाहा अपनी दावेदारी छोड़ेंगे नहीं। सबसे महत्वपूर्ण एक सीट और हो जाता है सुपौल का। सुपौल में उन्होंने ऑलरेडी उम्मीदवार भी तय कर लिया है जो लगातार वहाँ ज़मीनी लड़ाई में जुड़े हुए हैं, लोगों से संपर्क में हैं और कई वर्षों से अपनी सात साल की नौकरी छोड़ करके वो सुपौल के लोगों के साथ अटैच्ड हैं। अक्सर आप लोग गए भी थे तो देखा आप लोगों ने जब सर्वे किया था तो उसमें भी पता चला कि सुपौल में जो स्थितियां हैं वो वर्तमान सांसद के प्रति ठीक नहीं है।
बहुत खराब है,
तो ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि सुपौल सीट पर जिस तरह से एक मजबूत उम्मीदवार को उन्होंने दिया है और जितने भी उम्मीदवार नज़र आ रहे हैं, चाहे वो जहानाबाद की बात कर लें जिनका नाम मैं नहीं घोषणा कर रहा हूँ, उनका भी बहुत मजबूत जनाधार है और काफ़ी समझिए कि वो हर तरह हर तरह से, चाहे वो ज़मीन पर चुनाव लड़ना हो या आसमान पर चुनाव लड़ना हो, वो हर तरह से चुनाव लड़ने में सक्षम है।
मजबूत कैंडिडेट है।
सीतामढ़ी में भी आप जानते ही हैं कि जो जो उम्मीदवार उनके हैं वो हर तरह से पूरी तरह से परिपक्व हैं। तो सुपौल में भी वही स्थिति है। और काराकट जहानाबाद की बात कर रहे हैं हम, झंझारपुर की बात कर रहे हैं, तो काराकट झंझारपुर ये दो ऐसा सीट है जो कहीं ना कहीं इस बार चौंका सकते हैं उपेंद्र कुशवाहा।
अच्छा, मतलब किसी नए को या फिर बाहरी को उतारेंगे यहाँ पे।
बिल्कुल, उपेंद्र कुशवाहा अपने लिए भी जो सीट है वो काराकट की, मैंने आप समझिए ना कि हेड ऑफिस काराकट में ही बना करके रख रहे हैं। लगातार पिछले तीन दिनों से वहाँ मीटिंग चल रही है। कई लोगों से हमारी बातचीत हुई, उपेंद्र कुशवाहा के बहुत करीबी में से कई लोग हैं, उनसे अक्सर हमारी बातचीत होती रहती है। वो उस फीडबैक के हिसाब से ये साफ लग रहा है कि जिस तरह से उपेंद्र कुशवाहा ने तैयारी शुरू की है और घोषणा किया है, वो घोषणा साफ बता रही है कि कहीं ना कहीं इस बार उपेंद्र कुशवाहा वो पहले शख्स हैं जो एनडीए में सीट शेयरिंग भारतीय जनता पार्टी के तरफ से सीट शेयरिंग का अनाउंसमेंट नहीं हुआ हो, इंडिया गठबंधन में नहीं हुआ हो, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा ऐसा जो तैयारियां उनकी लग रही हैं उसमें साफ लग रहा है कि उनकी बातचीत हो गई है और वो पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि इन सीटों पे अपने उम्मीदवार को लड़ाना है उन्हें चुनाव, और उसकी तैयारी भी शुरू हो चुकी है।
अच्छा बाबा, ये एक चर्चा चल रहा है कि एनडीए में उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के अभी पार्टी का रजिस्ट्रेशन भी नहीं हुआ है और चुनाव चूँकि नज़दीक है, तो ये भी चर्चा चल रही है कि बीजेपी के सीट पर उपेंद्र कुशवाहा लड़ेंगे।
देखिए, चर्चाएं तो बहुत सारी हैं, जब तक कोई बात सामने निकल करके नहीं आए तो कहना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन ये बातें तो सामने पब्लिक डोमेन में आ गई है कि वो चार सीटों पर रैली, वहाँ पर भ्रमण, वहाँ अपने पार्टी के स्तर को मजबूत करना, अपने वोटरों को जागृत करना, ये सब कार्य शुरू हो गया है। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ये फाइनल हो गया है। बाकी की बातें तो सब कोई प्रमाण हमारे पास नहीं है, कयास हैं, कयासों का क्या, बहुत सारी बात हो गई। हालांकि उनके लोगों से बातचीत हमारी हुई भी थी इस बात को लेकर के पार्टी के रजिस्ट्रेशन वाले मुद्दे पर, तो उन्होंने कहा कि वो तो रजिस्ट्रेशन एक प्रक्रिया है, सामान्य प्रक्रिया जो होना ही है। कुछ क्वेरी थी जो हमने पूरा कर दिया है।
चलिए, तो एनडीए के तरफ से सबसे पहले ऐसे उम्मीदवार कह सकते हैं उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी जो आरएलजेडी है वो अपना तैयारी शुरू कर रही है। चार लोकसभा क्षेत्रों में सबसे पहले भ्रमण करके उपेंद्र कुशवाहा ने ये बता दिया कि चुनाव की तैयारी और चुनाव को लेकर उत्सुकता उनके मन में कितनी ज़्यादा है वो अब इससे स्पष्ट हो रहा है। फिलहाल भीतर की बात में इतना ही, लेकिन दिन भर की चर्चाएं लगातार हम Bharat Live के माध्यम से करते रहेंगे। देखते रहिए चैनल Bharat Live. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।